Hello friends, welcome to all of you. स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Nandu online classes पर, और मैं हूं नंदू कुमार। दोस्तों आज से हम पढ़ने वाले हैं general science यानी सामान्य विज्ञान, और आज का हमारा टॉपिक रहेगा फिजिक्स से मैकेनिक्स यानी यांत्रिकी। दोस्तों यह सीरीज railwayexams के मद्देनज़र रखते हुए स्टार्ट की जा रही है। दोस्तों अगर आप इनमें से किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और जहां पे general science यानी सामान्य विज्ञान के प्रश्न पूछे जाते हैं तो आप हमारे साथ जुड़ करके अपनी तैयारी को और भी इम्प्रूव कर सकते हैं। दोस्तों आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि इस प्रकार का अपडेट आपको हर हमेशा मिलता रहे। चलिए दोस्तों देखते हैं आज का हमारा मोटिवेशन कोट क्या है। दोस्तों आज का हमारा मोटिवेशन कोट है कि मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है, डरने वाले को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में, लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। तो दोस्तों आपको मुश्किलों से कभी नहीं भागना है, आपको तब तक मेहनत करना है जब तक आप सफल नहीं हो जाते। तो चलिए दोस्तों इन्हीं मोटिवेशन के साथ हम प्रश्न की ओर चलते हैं। आपका प्रश्न है, कार्य का मात्रक क्या है? आपका ऑप्शन है A joule, B newton, C watt, D dyne. आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए जूल। दोस्तों कार्य का मात्रक क्या है? जूल। दोस्तों जूल को संक्षिप्त में किससे निरूपित किया जाता है? जे से। चलिए दोस्तों बात करते हैं एक जूल बराबर कितना होता है, तो एक न्यूटन मीटर होता है। दोस्तों बात करते हैं कार्य कौन सी राशि है, तो कार्य एक अदिश राशि है। तो चलिए दोस्तों आपको इन सभी पॉइंट को ध्यान में रखना है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? आपका ऑप्शन है ए दूरी की, बी समय की, सी प्रकाश की, डी धारा की। आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए दूरी की। दोस्तों प्रकाश वर्ष जो है दूरी की यानी डिस्टेंस की इकाई है। दोस्तों बात करते हैं प्रकाश वर्ष के बारे में, तो प्रकाश वर्ष एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की जाने वाली दूरी है, इसीलिए प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। चलिए दोस्तों इन सभी पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, बल का एसआई यूनिट है। आपका ऑप्शन है A kelvin, B newton, C pascal, D volt. आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी न्यूटन। दोस्तों बल का एसआई मात्रक क्या है? न्यूटन है। दोस्तों बात करते हैं बल बराबर क्या होता है, तो बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन समय का मात्रक नहीं है? आपका ऑप्शन है ए अधिवर्ष, बी चंद्रमा, सी प्रकाश वर्ष, डी इनमें से कोई नहीं। आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी प्रकाश वर्ष। दोस्तों प्रकाश वर्ष जो है यह दूरी का मात्रक है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, पारसेक इकाई है। आपका ऑप्शन है ए दूरी की, बी समय की, सी प्रकाश की चमक की, डी चुंबकीय बल की। आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए दूरी की। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, ल्यूमेन किसका मात्रक है? आपका ऑप्शन है ए ज्योति तीव्रता का, बी ज्योति फ्लक्स का, सी उपयुक्त दोनों का, डी इनमें से कोई नहीं। आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी ज्योति फ्लक्स का। दोस्तों ल्यूमेन जो है ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, पास्कल इकाई है। आपका ऑप्शन है ए आर्द्रता की, बी दाब की, सी वर्षा की, डी तापमान की।
आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी दाब की। दोस्तों पास्कल जो है ये दाब की इकाई है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दाब की। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई? आपका ऑप्शन है ए उन्नीस सौ उनहत्तर, बी उन्नीस सौ इकहत्तर, सी उन्नीस सौ तिरासी, डी उन्नीस सौ इक्यानवे। आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी उन्नीस सौ इकहत्तर। दोस्तों मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति उन्नीस सौ इकहत्तर में लागू की गई। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, विद्युत मात्रा की इकाई है। आपका ऑप्शन है A ampere, B ohm, C volt, D coulomb. आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए एम्पियर। दोस्तों विद्युत मात्रा की इकाई क्या है? एम्पियर है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? आपका ऑप्शन है A watt, B dioptre, C optre, D metre. आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी डायोप्टर। दोस्तों एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है? डायोप्टर। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, डेसिबल किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए खून में हीमोग्लोबिन, बी यूरिन में शक्कर, सी वातावरण में ध्वनि, डी वायु में कण। आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी वातावरण में ध्वनि। दोस्तों डेसिबल का प्रयोग वातावरण में ध्वनि को नापने के लिए किया जाता है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, एम्पियर क्या नापने की इकाई है? आपका ऑप्शन है A voltage, B current, C प्रतिरोध, डी पावर। आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी करंट। दोस्तों एम्पियर जो है करंट मापने की इकाई है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, एक खगोलीय इकाई संबंधित है। आपका ऑप्शन है ए सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी से, बी चंद्रमा एवं पृथ्वी के बीच की दूरी से, सी सूर्य एवं चंद्रमा के बीच की दूरी से, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी से। दोस्तों खगोलीय इकाई जो है सूर्य एवं पृथ्वी के बीच की दूरी से संबंधित है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश राशि नहीं है? आपका ऑप्शन है ए संवेग, बी वेग, सी कोणीय वेग, डी द्रव्यमान। आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी द्रव्यमान। दोस्तों द्रव्यमान जो है एक सदिश राशि नहीं है। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अदिश राशि है? आपका ऑप्शन है ए ऊर्जा, बी बलाघूर्ण, सी संवेग, डी उपयुक्त सभी। आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए ऊर्जा। दोस्तों ऊर्जा जो है अदिश राशि है। दोस्तों यह प्रश्न आपका करंट अफेयर से है कि हाल ही में ग्रेवियल अटल को किस देश का सबसे युवा प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? आपका ऑप्शन है A France, B Germany, C Spain, D Italy. दोस्तों इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। दोस्तों आपका प्रश्न यहीं पे समाप्त होता है। आप हमें बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक बटन को प्रेस जरूर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर करें। Thank you for watching to all of you.